है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल health7 में। फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे कि बच्चों का दिमाग कैसे तेज करें, क्योंकि आजकल बदलते हुए इस ज़माने में हम देखते हैं कि जो बच्चे होते हैं स्कूल में कम मार्क्स लाते हैं, या जब भी वो पढ़ाई करते हैं तो वो देखते हैं कि जो चीज़ें वो पढ़ चुके होते हैं वो भूल जाते हैं, उन्हें फिर से रिपीट करना पड़ता है। रिपीट करते हैं, रिवीजन भी होता है, लेकिन फिर भी एग्ज़ाम टाइम में चीज़ें वो भूल जाते हैं, माइंड से स्लिप कर जाता है। इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि कुछ भी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होता है, जब वो थोड़े बड़े होते हैं उसको भूल जाते हैं, मतलब उनकी भूलने की जो क्षमता है वो बढ़ती हुई चली जाती है और याद करने की क्षमता कम होती चली जाती है। तो फ्रेंड्स, ऐसा क्यों होता है, आज इसके बारे में हम लोग जानेंगे। क्योंकि जब छोटे बच्चे जो होते हैं, जो चाइल्डहुड जिसे बोलते हैं, 0 से 2 साल के, इस समय उनका 80% दिमाग का डेवलपमेंट होता है। अगर इस समय हम बच्चे को जितना उनके खाने पीने पे उनके दिमाग को तेज़ बना सकते हैं, वही आगे जाके फ्यूचर में हमारे काम आता है, या फिर हमारे नहीं उस बच्चे के काम आता है। क्योंकि आगे जा कर के बच्चे के जो माइंड डेवलपमेंट है वो सिर्फ और सिर्फ 20% होता है, 20% होता है, उसमें कुछ नहीं हो सकता। अगर शुरुआती दौर पे चीज़ें बेहतर हों तो फिर आगे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, क्या होता है कि चाइल्डहुड जो बच्चे का बचपन होता है उसमें हम नहीं ध्यान देते हैं, जिस वजह से बच्चे को हम कभी-कभी बाहर का जंक फूड, बाहरी फास्ट फूड हो सकता है, इसके साथ साथ बच्चे को हाँ ठीक है जो खा रहा है खाए, बस पेट भरने से मतलब है, ऐसा सोचते हैं। इसी चक्कर में फिर बच्चे का जो डेवलपमेंट है मेंटली वो स्लो हो जाता है, और ऐसे में बच्चे हमारे आगे जा कर के सोचने समझने की क्षमता उनकी स्लो हो जाती है, और इसके साथ साथ वो दिमाग से थोड़े से कमज़ोर होते हैं। अगर देखा जाए उन्हीं के साथ में कोई ऐसा बच्चा कंपेयर किया जाए जिस बच्चे की शुरू से परवरिश अच्छी हो, उसके खान पान का बेहतर ध्यान रखा जाए, उसके खान पान में कौन सी चीज़ें शामिल होनी चाहिए, कौन सी चीज़ें उसे इस समय क्या चाहिए, न्यूट्रिशन कौन सा होना चाहिए, तो इन सारी चीज़ों का ख्याल रखा रखा जाता है उसके मामले में, और उस बच्चे के जिसको खाली पेट भर दिया जाए, दोनों में बड़े होकर के, ये तो 2 साल तक नहीं पता चलता, लेकिन 2 साल के बाद जब बच्चा हमारा 3, 4, 5 साल का होता है, 6 साल का होता है, तब फ़र्क अपने आप समझ में आने लगता है। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम ये बात करेंगे कि अगर आपके घर में छोटा बच्चा है तो आप अपने बच्चे का दिमाग कैसे तेज कर सकते हैं, शार्प माइंड कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि ऐसी मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आपके लिए लाती रहूं और आप तक वीडियो का नोटिफिकेशन जाता रहे। फ्रेंड्स, आइए जानते हैं। सबसे पहले बादाम और अखरोट बहुत ही अच्छा होता है, इसमें बच्चे के लिए वो सारे न्यूट्रिशन मिल जाते हैं जो बच्चे को चाहिए होता है। फ्रेंड्स, अगर हम अपने बच्चे को बादाम और अखरोट दे रहे हैं तो उससे बच्चे का जो माइंड है वो बहुत शार्प होता है और बच्चा बहुत तेज़ बुद्धि वाला होता है। इसके साथ साथ हम बच्चे को बादाम कैसे दे सकते हैं या अखरोट कैसे दे सकते हैं, हम उसे रात में भिगा सकते हैं, उसके बाद सुबह में हम उसका छिलका उतार के उसको पीस करके बच्चे को दे सकते हैं। अगर बच्चा वैसे नहीं खाना पसंद करता है तो फ्रेंड्स हम उसको पीस करके दूध में मिला करके दे सकते हैं, या फिर उसका पाउडर बना करके बच्चे के कुछ भी कोई भी फूड बच्चा ले रहा है उसके ऊपर डाल के दे सकते हैं। लेकिन अगर हम उसे घिस करके दें बादाम या अखरोट को तो बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो फ्रेंड्स आप अपने बच्चे को बादाम और अखरोट ज़रूर दें। अब हम जानेंगे कि अगर बच्चा दो साल से छोटा है उस केस में बच्चे को दिन भर में कम से कम दो बादाम दो अखरोट दें, और बच्चा दो साल से ऊपर है उस केस में आप बच्चे को तीन से चार बादाम और तीन से चार अखरोट दे सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट है केला। केला बहुत ही अच्छा होता है। केला फैट बढ़ाने के लिए, वज़न बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। साथ ही साथ केला बच्चे का दिमाग तेज करने के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि केला में फाइबर होता है, केला में मैग्नीशियम होता है, केला में प्रोटीन होता है। केला बहुत ही अच्छा होता है, फैट होता है। अगर बच्चे को केला दिन भर में एक केला दिया जाए, वो किसी भी फॉर्म में दिया जाए, अगर बच्चा वैसे नॉर्मल खाना चाह रहा है तो आप नॉर्मल दे सकते हैं। इसके साथ अगर छोटा बच्चा है आप उसे प्यूरी फॉर्म में दे सकते हैं। थोड़ा बड़ा बच्चा आप उसे बनाना शेक बना के दे सकते हैं। बशर्ते अगर बच्चे को दिन भर में एक केला दिया जा रहा है दो साल तक रेगुलर बेस पे, तो आप देखेंगे कि बच्चे का दिमाग बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट है घी। घी बहुत ही अच्छा होता है। आपने भी सुना होगा कि बच्चे के खाने में घी ज़रूर शामिल करना चाहिए, लेकिन इसके पीछे कोई इसका वजह नहीं जानता कि क्यों। फ्रेंड्स अगर घी रेगुलर बेस पे बच्चा ले रहा है तो आप समझिए कि बच्चे का दिमाग बहुत ही ज़्यादा तेज़ होगा। आप बच्चे को घी दूध के साथ देंगे, गुनगुने दूध के साथ, तो और भी ज़्यादा फ़ायदा करेगा, क्योंकि घी में वो सारे न्यूट्रिशन हैं जो बच्चे के दिमाग तेज़ करने के लिए चाहिए होता है। तो आप अपने बच्चे की डाइट में घी ज़रूर शामिल करें। आप दाल चावल में भी घी डाल के दे सकते हैं, जिस फॉर्म में आपका बच्चा चाहे, जो उसे पसंद हो उस फॉर्म में बच्चे के डाइट में आप घी ज़रूर शामिल करें। फ्रेंड्स नेक्स्ट है दूध। दूध बहुत ही अच्छा होता है। दूध में कैल्शियम होता है, प्रोटीन होता है, मिनरल्स होता है, विटामिन्स होता है। घी फ्रेंड सॉरी दूध आप अपने बच्चे को डेली एक गिलास गुनगुना दूध सुबह, एक गिलास गुनगुना दूध शाम में, एक बच्चे के अच्छे डेवलपमेंट के लिए, अगर मेंटल डेवलपमेंट की बात की जाए तो उसके लिए बच्चे को दो गिलास दूध दिन भर में लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी माना जाता है। आप एक गिलास सुबह, एक गिलास शाम में बच्चे को दे सकते हैं। और अपने बच्चे के लिए अगर आप चाहते हैं कि उसका दिमाग बहुत तेज़ हो तो ये चीज़ ज़रूर उसके डाइट में शामिल करें।
फ्रेंड्स, नेक्स्ट है मौसमी फल और मौसमी सब्जियां। इसे आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है, ये आपको अपने बच्चे के डाइट में शामिल करना ही करना है। इसके साथ साथ मैंने बादाम अखरोट बताया, बाकी जितने भी ड्राई फ्रूट बच रहे हैं जैसे मुनक्का हो गया, अंजीर हो गया, ये सारी चीज़ें भी आपको अपने बच्चे के डाइट में शामिल करना है। अगर बच्चे का न्यूट्रिशन अभी से बेहतर होगा तो आगे जा कर के आपके बच्चे का दिमाग बहुत ही तेज़ होगा। दो साल तक अगर आपने बच्चे के खाने पीने पे ध्यान दे दिया है तो दो साल के बाद फिर आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, फिर वो बच्चे के रूटीन में आ जाएगा और चीज़ें चलती रहेंगी। तो फ्रेंड्स, ये कंप्लीट वीडियो था कि बच्चे का दिमाग कंप्यूटर की तरह तेज़ कैसे करें, क्योंकि आजकल कंप्यूटर का ही ज़माना है। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा आप लोग हमें कमेंट में बताइएगा। अगर आपकी कोई नीड है तो हमें कमेंट करिएगा, हम उसे फुलफ़िल करने की कोशिश करेंगे, हम उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। वीडियो को लाइक करिएगा, आपका लाइक ही हमें बताता है कि वीडियो आपके लिए कितना यूजफुल था। और वीडियो को शेयर करिएगा ताकि आपसे जुड़े जितने भी लोग हैं वो इस वीडियो को देख पाएँ और अपने बच्चे पे अप्लाई कर पाएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.